नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर बिहार से आपको बता रहे हैं। बिहार में आज तेजस्वी Nitish Kumar के मंत्रिमंडल का विस्तार हो चुका है। कुल 31 विधायकों ने मंत्री पद की शपथ ली है, जिसमें RJD के 16 विधायक, जेडीयू के 11, तो वहीं कांग्रेस के 2 विधायकों ने मंत्री पद की शपथ ली, तो वहीं हमसे एक विधायक ने मंत्री पद की शपथ ली है। तो बड़ी खबर यह है कि मंत्रिमंडल का विस्तार तो हो गया, लेकिन विस्तार के साथ साथ कैबिनेट में ही विद्रोह हो गया है। महागठबंधन की सरकार में विद्रोह की खबर सामने आ रही है। बड़ी खबर के साथ मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. कुल 31 मंत्रियों ने शपथ तो ले ली, लेकिन विद्रोह क्या हो रहा है?
देखिए, आज जो कैबिनेट एक्सपेंशन हुआ उसमें एक बात जो मानी जा रही है वो ये कि who is the boss, chief minister और द डिप्टी चीफ मिनिस्टर। संख्या अगर देखें, जो जिन मंत्रियों ने जिन जिन पार्टियों से लोगों ने शपथ ली, उससे तो साफ-साफ लग रहा है कि यह सरकार Nitish Kumar की नहीं, ये तेजस्वी यादव की सरकार है, क्योंकि 31 में 16 तो RJD से आ गए, जेडीयू के पास सिर्फ 11 और कांग्रेस पार्टी के पास 2, एक मांझी की पार्टी हम और एक इंडिपेंडेंट वो सुमित कुमार सिंह। अब टोटल हो गए 31, 2 ऑलरेडी बन चुके, chief minister and deputy chief minister, तो हो गया मामला 33। टोटल मंत्री बनेंगे 36, 3 सीट खाली। क्यों? क्योंकि अभी शपथ ग्रहण हुआ नहीं, चिट्ठी पत्री और आपस में गुटबाजी का दौर जारी हो गया। पहले एक दो बातें समझ लीजिए। संख्या की दृष्टि से इस सरकार को कोई टस से मस नहीं कर सकता। 163 की संख्या के साथ यह सरकार वहां पे बन रही है, तो एक कि तोड़फोड़ की वजह से सरकार अस्थिर हो जाए संख्या की वजह से, वो होने वाला नहीं है। लेकिन जिस हिसाब से और जिन बातों को लेकर Nitish Kumar ने भारतीय जनता पार्टी से अपना रिश्ता तोड़ा कि हमारी पार्टी तोड़ने की कोशिश में थी बीजेपी, महाराष्ट्र मॉडल को अपनाने वाली थी बीजेपी, तो वो कारण खत्म नहीं हुआ, बल्कि वो कारण और भी ज्यादा उसको कहते हैं कि प्रखर हो गया है। क्योंकि जदयू के अंदर एक कि भाई सरकार तो ये तो तेजस्वी सारे बड़े बड़े और ऐसे ऐसे भयंकर भयंकर नेताओं को लिस्ट में डाला गया है कि बीजे भारतीय जनता बिहार की जनता वैसे ही दहशत में आ गई, भाई कौन कौन लोगों को आपने मिनिस्टर बना दिया। तो खैर वो बात अलग है। सबसे बड़ी बात जो जेडीयू के सामने जो आ रही है चिंता, वो है कुशवाहा को लेकर के।
आउट कर दिया गया उन्हें,
उनको जगह मिली नहीं और मालूम चल रहा है कि जो जेडीयू के अंदर में कुशवाहा लीडर्स थे वो अलग मीटिंग कर रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि कुछ भी हो जाए किसी और को बना दो, लेकिन उपेंद्र कुशवाहा को बिल्कुल नहीं बनाना, क्योंकि ये आदमी जेडीयू के खिलाफ इतना जहर उगल रहा था चुनाव के समय। ये तो खुद Nitish Kumar के पैरेलल ये कोई थर्ड फ्रंट था एमआईएम वगैरह के साथ मिलकर के इसने खुद को एक मंत्री, मुख्यमंत्री का उम्मीदवार घोषित किया था और ये बाद में जेडीयू आ गया। लेकिन पता नहीं क्या हुआ, Nitish Kumar ने क्या फैसला लिया, क्यों फैसला लिया, अब वो जेडीयू के एक बड़े लीडर के रूप में है। तो एक तो विद्रोह जेडीयू के अंदर उपेंद्र कुशवाहा के नाम को लेकर के, तो एक प्रॉब्लम इस जगह पे। दूसरी समस्या कांग्रेस पार्टी की है। वो बोल रहे हैं कि भाई सब कुछ तो हो गया, लेकिन ये सोनिया गांधी ने क्या कर दिया, चिट्ठी लिखी जा रही है। एक कांग्रेस का लीडर है छत्रपति यादव, वो खगड़िया से एमएलए है, उसने सोनिया गांधी को भी चिट्ठी लिख दी, कह दिया कि भाई हम मैं अकेला यादव हूँ, मुझे जगह मिलनी चाहिए। तो कहने का मतलब यह है कि कांग्रेस पार्टी जिसमें ऑलरेडी पहले से 19 में से 13 ऐसे विधायक थे जो घुटन सा महसूस कर रहे थे, तो वो प्रॉब्लम इससे सॉल्व नहीं हुआ। जदयू के अंदर नए चेहरे नहीं आए, वो लोग जो इस पूरे Nitish Kumar की लीडरशिप, उनके पूरे कार्यप्रणाली से जो अनसेटिस्फाइड थे, वो अभी भी अनसेटिस्फाइड है। मतलब ये कि जिनको जाना होगा, जो पहले से परेशान थे अपनी अपनी पार्टियों में, वो परेशानी उनकी बनी हुई है। तो Nitish Kumar ने ये कौन सा काम किया? वो कहते हैं कि चौबे गए छब्बे बनने, बन के आए दुबे। तो ये प्रॉब्लम तो सॉल्व हुआ नहीं। अब दूसरी चीज, भारतीय जनता पार्टी उधर कैबिनेट एक्सपेंशन हो रहा है और बिहार की कोर कमेटी की मीटिंग दिल्ली में है, जहां अब ये रणनीति बनाई जाएगी कि बिहार में आखिर करना क्या है, बिहार में किस हिसाब से, क्योंकि लगातार भारतीय जनता पार्टी जब से ये सरकार टूटी है, जब से ये, ये गठबंधन खत्म हुआ है, तब से बहुत ही एग्रेसिव काम कर रही है। दो तीन चीज़ें बीजेपी के स्कोर कमेटी के बैठक में तय होनी है। एक, नए नए चेहरे, नए नए लीडर्स को सामने लाया लाने का काम, जो पब्लिक में जाकर के वो एक लोगों का विश्वास हासिल कर सके। दूसरा, लगातार लगातार इनको सरकार के खिलाफ सड़कों पे आंदोलन करना पड़ेगा, आपको लड़ना पड़ेगा। तीसरी चीज कि जहां कहीं भी कमी होती है, खास करके भ्रष्टाचार और क्राइम, ये दो ऐसी चीजें हैं जिसको लेकर के बिहार की जनता अभी डरी हुई है, परेशान है। इस मसले को कैसे आगे हाईलाइट किया जाए। और सबसे बड़ी चीज कि चूंकि मैंने कहा कि संख्या बल के आधार पे इस सरकार को आप टस से मस नहीं कर सकते, तो ये भी अब देखना बाकी है कि क्या जो तमाम केसेस तेजस्वी यादव के ऊपर चल रहे थे और भी जो जेडीयू और RJD के लीडर्स के ऊपर जो चल रहे हैं, उस पे क्या कार्रवाई होगी। खबर ये आ रही है कि ये तमाम जो केसेस जो अब तक पेंडिंग थे उसमें तेजी लाने की बात कही जा रही है। और प्रधानमंत्री modi ने कल वैसे भी लाल किले के प्राचीर से कह दिया था कि भ्रष्टाचार के खिलाफ हम बहुत बड़ी कोई लड़ाई लड़ने वाले हैं और आपका इसमें साथ चाहिए। जो नेता भ्रष्टाचार में लिप्त हैं उनका महिमा मंडन नहीं होना चाहिए। और इसलिए ये कोर कमेटी की बैठक, बीजेपी का अगला स्ट्रेटजी, वो इस वजह से इंपॉर्टेंट हो जाता है। आगे बहुत बड़ी, जिसको कह सकते हैं चुनौती इस गठबंधन को एक साथ रखने की, क्योंकि ये सरकार सीटों के मामले में तो बिल्कुल सॉलिड है, लेकिन जनता की नज़रों में ये सरकार की जो लेजिटिमेसी है वो बहुत ही कम है। लोग डरे हुए हैं और इसका फायदा भारतीय जनता पार्टी उठाने जाएगी।
मंत्रियों ने तो शपथ ग्रहण ले लिया, फिर भी बगावत की खबर आ रही है, लोग नाराज हो रहे हैं, अपना गुस्सा जाहिर कर रहे हैं, पर अभी तक विभागों का बंटवारा नहीं हुआ है। Nitish Kumar ने कहा है कि जल्द ही विभागों का बंटवारा होगा, लेकिन जो स्थिति दिख रही है विभागों के बंटवारों को लेकर भी बवाल होता नजर आ सकता है।
देखिए, विभाग को लेकर के जो शुरुआत में जो लालू प्रसाद यादव के साथ जो मीटिंग तेजस्वी यादव की हुई, उसमें होम और फाइनेंस को लेकर के बिल्कुल रसाकसी चल रही थी, लेकिन अभी तक तो वो हुआ नहीं है फाइनलाइज। लेकिन जो इनसाइड जो खबरें आ रही हैं वो ये आ रही है कि भारतीय जनता पार्टी के पास जो जो डिपार्टमेंट्स थी, जो जेडीयू के पास महत्वपूर्ण डिपार्टमेंट्स थे, वो आपस में उसी तरी-, तरीके से उसका बंटवारा होगा कि जो बीजेपी के पास जो मंत्रालय थे वो RJD के पास जाएगा और जेडीयू के पास जो इंपॉर्टेंट जो मिनिस्ट्रीज थी वो अभी भी जेडीयू के पास ही रहेगी।
इससे संतुष्ट हो पाएंगे तेजस्वी यादव?
यही दिक्कत है, यहीं पे सबसे बड़ी बात है, यही एक बहुत बड़ी दिक्कत का सवाल है, क्योंकि आप देखिए RJD वो अलग तरीके से फंक्शन करती है। उनका अब जैसे आनंद मोहन बाहर आ गए,
जी।
कल कोई दूसरा बवाल होगा, कल पीएफआई का कोई नया स्लीपर सेल जो है वो निकलेगा, कोई मर्डर की कहानी आएगी, अपहरण, लूट, ये आम बात होने वाली है आगे, क्योंकि वो उसका स्टाइल है। राजनीति का अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज का वो अपना एक स्टाइल होता है। अब ऐसे में गृह मंत्रालय Nitish Kumar के पास रहेगा तो Nitish Kumar तो इधर से भी जाएंगे और उधर से भी जाएंगे, वो रोक पाएंगे नहीं और बीजेपी उस पर हमला भी करेगी। तो एक कसमकस की जो बात जो है, पिछली बार बड़े बड़े जो पोस्ट थे जब RJD की थी तो RJD के पास थे, लेकिन अब अगर बीजेपी और जेडीयू के गठबंधन के फार्मूले के मुताबिक मंत्रालय का बंटवारा होता है तो ये समझिए कि ये जो आप जो संदेह जो उठा रही हैं कि RJD उससे संतुष्ट नहीं होगी और उसमें अलग तरीके का एक बवाल मचेगा। सरकार के अंदर ही इंटर माने इंट्रा गवर्नमेंट टसल्स जो है वो इंटर डिपार्टमेंटल टसल्स जो है वो आगे आने वाले दिनों में बिल्कुल साफ-साफ दिखाई देगा।
लालू के लाल तेज प्रताप को भी शपथ दिलाई गई है, कहा जा रहा है कि बढ़िया विभाग भी मिल सकता है, मतलब परिवारवाद का दबदबा नजर आ रहा है।
देखिए, पिछली बार वो स्वास्थ्य मंत्री थे, मालूम चला कि वो स्वास्थ्य मंत्री कम थे, वो तो पटना पीएमसीएच के पास एक ही एम्बुलेंस था, वो भी उनके घर के बाहर लगा हुआ होता था, उसी से डॉक्टर्स भी आते थे, नर्सें भी आती थी, रात भर गाड़ी लगा हुआ होता था, फिर सवेरे चले जाते थे। वो एक स्टिंग ऑपरेशन एबीपी न्यूज़ ने दिखाया था जिससे काफ़ी बवाल मचा था। कई सारी कहानियां रोटेट कर रही थी पटना के अंदर में। तेजस्वी यादव फिर वही चाहते हैं कि भाई हमको हेल्थ ही मिले। अब देखिए आगे क्या होता है, क्योंकि जब तक ये बंटवारा होगा नहीं और बंटवारे में कौन किस तरीके से वो भारी पड़ता है, एक जो अभी जब तक जो अब तक की जो खबर आई है कि जो एक्सपेंशन हुआ है उसमें एक बात तो बिल्कुल साफ है कि Tejashwi Yadav is the boss. कि इतनी संख्या में आप अपनी पार्टी के ministers नियुक्त बिल्कुल देना ही पड़ेगा, नहीं देंगे तो वो तो अलग कृष्ण कन्हैया है, वो तो खुद बांसुरी उठाएगा और मीडिया के सामने तमाशा शुरू कर देगा, तो वो तो अलग कहानी है।
तो अपने भाई को प्रायोरिटी देंगे तेज प्रताप?
लेकिन जिस तरह से संकेत मिले हैं कि अंदर जस्ट नंबर्स लग रहा है कि जो बंटवारा होगा उसमें भी तेजस्वी यादव की चलेगी, क्योंकि ये सरकार आप परिस्थिति में बदलाव की वजह से Nitish Kumar खुद चल के आए हैं। आप समझिए कि राजनीति में कोई दोस्त कोई दुश्मन नहीं होता, लेकिन कहने के लिए तो जरूर है तेजस्वी यादव हमेशा फक्र से अपना जो कह सकते हैं कि सिर उठा करके ये कह सकते हैं कि सरकार बनाने की पहल हमने नहीं की, नीतीश बाबू खुद पैदल चल के हमारे घर आए थे और इसीलिए हम इसमें एक बड़े पार्टनर हैं, हमारे हिसाब से इसमें काम होना चाहिए।
धन्यवाद अपडेट के लिए। तो बिहार के लिए आज का दिन बेहद खास, बेहद महत्वपूर्ण। महागठबंधन की सरकार तो बन गई थी, पर बिहार में अभी तक कैबिनेट का एक्सपेंशन नहीं किया गया था। तो आज पहला कैबिनेट एक्सपेंशन Nitish Kumar और तेजस्वी यादव की सरकार ने कर दिया है, जिसमें से कुल इकतीस विधायकों ने मंत्री पद की शपथ ली है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, Capital TV.